हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने channel S N S market Gyan में। तो दोस्तों आज मैं फिर से आ गया हूं आपको आज की Pre Market Summary बताने, यानी 27 सितंबर का मॉर्निंग का एट ओ क्लॉक का डेटा आपके साथ मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और इस वीडियो में मैं आपके साथ क्या-क्या शेयर करने वाला हूं वो आपको इस समय स्क्रीन पे दिख रहा होगा। सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो के अंदर मार्केट के इंडियन इंडाइसेस बताऊंगा, देन मैं आपको पाइवट टेबल बताऊंगा जिसमें मैं आपको Nifty के स्टॉप लॉस एंड टारगेट बताने वाला हूँ। देन उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि फ्राइडे को मार्केट के अंदर एफ आई ने, डी आई ने कितना इन्वेस्टमेंट किया था। देन उसके बाद मैं आपको बताऊंगा मार्केट के ग्लोबल इंडाइसेस, जिसमें मैं आपको यूएस के, यूरोपियन के और Asian Market के रेट्स बताऊंगा, एलटीपीज बताऊंगा, परसेंटेज चेंज बताऊंगा। देन उसके बाद मैं आपको Nifty का आज का हमारा Fundamental ओपनिंग व्यू बताने वाला हूं, यानी कि मार्केट कितना गैप अप ओपन होने वाला है या कितना गैप डाउन ओपन होने वाला है वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। देन उसके बाद मैं आपको बताऊंगा Nifty का आज का हमारा टेक्निकल व्यू कैसा है, यानी कि पूरे दिन में मार्केट में आज Nifty की कैसी मूवमेंट हो सकती है वो आपको इस वीडियो से पता चलेगा। साथ के साथ आपको सबसे आखिरी में इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे Stocks बताने वाला हूं जिसमें ट्रेडिंग करके आज हम मार्केट से अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों बिना देरी करे आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज के वीडियो में सबसे पहले मैं आपको मार्केट के इंडियन इंडाइसेस बता देता हूं जो 24 सितंबर को मार्केट के अंदर एंड हुए थे, यानी कि उनका क्लोज प्राइस आया था, तो वो आपको मैं यहाँ पे वन बाय वन करके दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको Nifty का यहाँ पे एलटीपी बता देता हूँ जो कि 24 सितंबर का है। आपको यहाँ पे रेट भी दिख रहा होगा, चेंजेस भी दिख रहे होंगे, परसेंटेज चेंज भी दिख रहा होगा, डेट भी दिख रही होगी। तो Nifty का जो एलटीपी है 17853 का एलटीपी था फ्राइडे को जब मार्केट क्लोज हुई थी तब, और मार्केट बुलिश था, 30 पॉइंट के साथ POSITIVE साइड में क्लोज हुआ था, 0.17% का इसमें चेंज आया था, 24 सितंबर का ये डेटा है। इसी तरह से अगर बैंक Nifty के रेट देखें तो बैंक Nifty का जो रेट है 37830 का रेट है, 58 पॉइंट POSITIVE आए थे, 0.16% का यहाँ पे आपको चेंज दिख जाएगा परसेंटेज में, और ये भी 24 सितंबर का डेटा है, यानी कि फ्राइडे का डेटा है। और Nifty बैंक Nifty की बात अगर हम सेंसेक्स की बात करें तो दोस्तों सेंसेक्स का आपको यहाँ पे रेट दिख जाएगा 60,048, यानी 60048 का आपको यहाँ पे एलटीपी दिखेगा। POSITIVE साइड में 163 points आए हैं और 0.27% का चेंज है। ये भी 24 सितंबर का डेटा है, यानी कि फ्राइडे का डेटा है। इसके बाद अगर हम बात करें Nifty नेक्स्ट 50 की, इसका जो आपको एलटीपी यहाँ पे दिखेगा 43071.65 का एलटीपी दिखेगा, 43,071 का यहाँ पे आपको एलटीपी दिख रहा होगा। माइनस में यहाँ पे 366 का यहाँ पे आपको नेगेटिव चेंज दिखेगा, 0.84% का चेंज है, यानी कि Nifty नेक्स्ट 50 में मार्केट, अ, नेगेटिव साइड में गई थी। और साथ साथ अगर हम India विक्स का भी एक बार प्राइस देख लेते हैं, India विक्स का जो प्राइस है 16.92 का है, 0.32 पॉइंट का चेंज है, परसेंटेज में 1.93% का चेंज है। तो आपको यहाँ पे मार्केट के इंडियन इंडाइसेस दिख रहे होंगे, जिसमें आपको Nifty, बैंक Nifty, सेंसेक्स और India विक्स चारों के चारों यहाँ POSITIVE दिख रहे होंगे। ओनली Nifty नेक्स्ट 50 का यहाँ पे इंडाइसिस है जो आपको नेगेटिव दिख रहा होगा। मैंने आपको इंडियन इंडाइसिस के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इंडाइसिस होते हैं वो मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दिए, आपको ओवरऑल यहाँ पे POSITIVE साइड दिखने को मिली होगी फ्राइडे के अंदर। तो इसके बाद अगर हम बात करें पाइवट टेबल की, पाइवट टेबल के अंदर आप यहाँ देख सकते हैं Nifty 50 का जो पाइवट निकल के आ रहा है एट सिक्स एट का यहाँ पे पाइवट निकल के आ रहा है और आपको एलटीपी ऑलरेडी मैंने बता दिया था, काफ़ी नीचे सॉरी काफ़ी ऊपर जाके यहाँ पे एलटीपी बन रहा है। यहाँ पे थर्टीन पॉइंट्स के आसपास का यहाँ पे पाइवट निकल के आ रहा है। अगर आप यहाँ पे पाइवट क्रॉस करने के बाद पोजीशन में बाइंग करते हैं तो आप जो टारगेट यहाँ पे फॉलो करेंगे 17916 और 17983 का यहाँ पे आप टारगेट फॉलो कर सकते हैं, रेजिस्टेंस फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप सपोर्ट फॉलो करते हैं तो सपोर्ट आपको यहाँ पे दो दिखेंगे, 17801 और 17686 का आपको सपोर्ट दिखेगा। तो इस रेजिस्टेंस के हिसाब से, इस सपोर्ट्स के हिसाब से आप टारगेट एंड स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, Nifty के अंदर इजीली ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे पाइवट टेबल बता दी है। पाइवट टेबल के बाद अगर मैं आपको एफ आईज और डी आईज का डेटा बता दूं, यानी कि 24 सितंबर को एफ आईज का जो भी नेट परचेज या सेल हुआ है वो आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। तो एफ आईज का मैं आपको पहले डेटा बता देता हूँ। एफ आईज ने यहाँ पे नेट परचेज किया है 442.49 करोड़ रुपीस का और डी आईज ने नेट अपना सेल किया है 515.85 करोड़ रुपीस का। तो इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं मार्केट के अंदर ओवरऑल जो मार्केट के अंदर एफ आईज और डी आईज की इन्वेस्टमेंट हुई है नेगेटिव साइड में हुई है। तो ओवरऑल यहाँ पे नेट सेल आपको दिख रहा होगा, नेट परचेज कम है, नेट सेल ज़्यादा है। तो आप कह सकते हैं कि उस दिन मार्केट इतनी ज़्यादा ऊपर नहीं बंद हुई थी, थोड़ी सी बुलिश बंद हुई थी, उसका एकमात्र रीज़न ये भी हो सकता है। तो ये जो मैंने आपको डेटा बताया एफ आईज का और डी आईज का, ये मैंने एन एस सी की वेबसाइट से लिया है, जिसकी मदद से आपको पता लग रहा होगा कि एफ आईज का नेट परचेज था और डी आईज का नेट सेल है। तो आज के जो नंबर्स होंगे, आज के जो डेटाज होंगे एफ I D I के, वो आप, आपको मैं टुमारो मार्केट की Pre Market Summary में दूंगा, तो आप उसमें देख सकते हैं। तो एफ आई डेटाज के बाद या डी आई डेटाज के बाद अब हम बात करते हैं ग्लोबल इंडाइसेस की। ग्लोबल इंडाइसेस में आप देख सकते हैं 24 सितंबर को यानी फ्राइडे के दिन एफ टी एस सी के जो प्राइस रहे हैं या जो यूरोपियन मार्केट यूएस मार्केट के प्राइस रहे हैं वो मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर यानी ग्लोबल इंडाइसेस के अंदर सबसे पहले मैं आपको एफ टी एस सी बताऊंगा जो कि हमारा यूरोपियन मार्केट का है। यूरोपियन मार्केट के एफ टी एस सी का प्राइस देख सकते हैं 7051 के राउंड के यहाँ पे एल टी पी आपको दिख रहे होंगे। माइनस में ओनली 26 पॉइंट का यहाँ पे आप नेगेटिव साइड में चेंज देख सकते हैं, 0.38% का चेंज है। और एफ टी एस सी के बाद अगर हम कैक मार्केट देखें वो भी हमारा यूरोपियन मार्केट का है, डबल सिक्स थ्री एट का इसका एल टी पी है, माइनस में 63.52 पॉइंट का यहाँ पे चेंज आपको दिख रहा होगा, परसेंटेज में 0.95% का चेंज है। अगर डैक्स मार्केट देखें तो डैक्स मार्केट का यहाँ पे L T P one double five three one का एल टी पी है, माइनस में 112 पॉइंट यहाँ पर आ रहे हैं और नेगेटिव साइड में 0.72% का चेंज है। यह भी 24 सितंबर का डेटा है। और नैस्डैक मार्केट की बात करें यानी यूएस मार्केट के नैस्डैक की बात करें तो 15047 का यहाँ पे एलटीपी है, माइनस में 4.54 पॉइंट का चेंज है, परसेंटेज में बहुत ही माइनस ही परसेंटेज है, 0.03% का यहाँ पे नेगेटिव साइड में आपको चेंज दिख रहा होगा यूएस मार्केट का। तो मैंने आपको यहाँ पे जितने भी इंडाइसिस बता रहा हूँ, ऊपर वाले आपको तीनों दिख रहे होंगे, यूरोपियन मार्केट के हैं, एफ टी एस ई, कैकडेक्स तीनों नेगेटिव हैं और नैस्डैक जो हमारा यूएस मार्केट का ये भी नेगेटिव है। तो ये यूएस और यूरोपियन मार्केट जानने के बाद अब मैं आपको Asian Market का जो भी फिलहाल में SGX Nifty रन कर रहा है अब मैं आपको वो बता देता हूँ। तो मेरे स्क्रीन पे आप तो SGX Nifty का आप एलटीपी देख सकते हैं सत्रह हज़ार नौ सौ बावन पॉइंट पचास यानी one seven nine five two point five zero का आपको एलटीपी दिख रहा होगा SGX Nifty का। और फिलहाल में जो इसके points आ रहे हैं ninety four point five zero points आ रहे हैं, zero point five three percent का आपको POSITIVE साइड में चेंज आसानी से देखने को मिल जाएगा। ये अभी फिलहाल SGX Nifty का रेट मैं आपको बता रहा हूँ, Asian Market का रेट बता रहा हूँ और ये अभी मार्केट फिलहाल रन कर रही है सत्ताईस सितंबर का डेटा और करंट का डेटा है। तो मैंने आपको ग्लोबल इंडाइसिस के अंदर F T S E, CAC, DAX बता दी, यूरोपियन मार्केट के नेगेटिव थे उस दिन और नैस्डैक हमारा भी नेगेटिव था, बहुत ही माइनर पॉइंट के साथ नेगेटिव था, एक तरह से आप फ्लैट भी बोल सकते हैं। तो ये यूएस मार्केट का था और इस, इस समय SGX Nifty का मैंने आपको एलटीपी और परसेंटेज सब बता दिया है जो फिलहाल मार्केट में रन कर रहा है। तो इनकी ग्लोबल इंडाइसिस के बेसिस पे अब मैं आपको हमारा आज का Nifty का Fundamental ओपनिंग व्यू बता देता हूं। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको SGX Nifty का अभी फिलहाल में रेट बताया था one seven nine five two point five zero का चल रहा था, 94 पॉइंट POSITIVE आ रहे हैं और 0.53% का POSITIVE साइड में चेंज आ रहा है। तो ये साफ-साफ हमें इंडिकेट कर रहा है कि आज का हमारा जो इंडियन मार्केट है, एनएसई बीएसई है, वो POSITIVE साइड में ऊपर की साइड में ओपन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और Nifty 50 भी हमारा आज 94.50 पॉइंट के साथ POSITIVE ओपन हो सकता है, यानी कि गैप अप ओपन होगा 94 पॉइंट के साथ। तो ये जो मैं आपको डेटा बता रहा हूँ अभी मॉर्निंग का डेटा है, एट ओ क्लॉक का डेटा है। अगर आप जब मार्केट में इसको देखते हैं कि क्योंकि एक घंटे के बीच में कुछ भी चेंजेस हो सकते हैं, हो सकता है काफ़ी ज़्यादा POSITIVE पॉइंट पे आ जाए, हो सकता है थोड़ा सा इससे नेगेटिव आ जाए, लेकिन फिलहाल के अकॉर्डिंग 94 पॉइंट्स इसमें लग रहे हैं Nifty 50 में कि इससे गैप अप ओपन हो सकता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि आज का हमारा जो Fundamental ओपनिंग व्यू है वो Bullish का ट्रेंड है। Nifty आज हमारा Bullish के ट्रेंड में रहेगा, जो हमारा ओपनिंग व्यू रहेगा। तो दोस्तों Nifty का Fundamental व्यू जानने के बाद अब मैं आपको Nifty का Technical व्यू बता देता हूं, जिसकी मदद से आपको पता लग जाएगा कि मार्केट के अंदर कैसी मूवमेंट हुई थी लास्ट टाइम पे Nifty फ्यूचर की, और साथ के साथ अब जो लास्ट दिन के मार्केट में जो ट्रेंड्स बने थे या जो मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स के बेसिस पे जो रिजल्ट निकल के आ रहे हैं, क्या इंडिकेशन आ रहे हैं, वो मैं आपको यहाँ चार्ट के बेसिस पे बताऊंगा। तो इसके लिए मैं आपको यहाँ पे चार्ट दिखा देता हूँ। चार्ट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, Nifty फ्यूचर का चार्ट है, थर्टी मिनट का चार्ट लगा, मैं थ्री मिनट का भी लगा सकता हूँ, यहाँ पे वन डे का भी लगा सकता हूँ। सबसे नीचे पहले मुझे यहाँ पे वन डे सेलेक्ट करना होगा। ये एक दिन की मूवमेंट है आपको यहाँ पे जो दिख रही है, इसकी मदद से भी आपको अंदाजा लग सकता है कि कहाँ पे हमारा ट्वेंटी फोर सितंबर को Nifty ओपन हुआ था और कहाँ पे क्लोज हुआ था। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स लगा के दिखाता हूँ। इसके अंदर मैं आपको RSI भी ऐड कर देता हूँ। जितने भी मोमेंटम ऑक्सीलेटर में सारे आपको एक बार लगा के दिखा देता हूँ ताकि आपको चीज़ें आसानी समझ में आए। अच्छा, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे RSI है, RSI मैंने यहाँ पे ऐड किया, 45 की वैल्यू आ रही है, तो ये सेल का सिग्नल होता है। मतलब अगर 45 से नीचे या 45 तक की वैल्यू निकल के आती है तो सेल के सिग्नल होते हैं। ये मोमेंटम ऑक्सीलेटर का सिर्फ एक ऑक्सीलेटर है। इसमें को अगर मैं वन डे का कर देता हूँ तो 78 की वैल्यू है, देखिए आप यहाँ पे बाई का सिग्नल है। और अगर हम यहाँ पे देखें थर्टी मिनट का <clears throat> तो थर्टी मिनट में आप देख सकते हैं यहाँ पे 58 की वैल्यू है, बाई का सिग्नल है।
और वन मिनट में आप देखेंगे वन मिनट में यहाँ पे 44 की वैल्यू और तो ये सेल का सिग्नल है। तो ये हर एक इंडिकेटर का, हर एक ऑक्सीलेटर का अलग एक मतलब होता है, अलग एक वैल्यू होती है, जिसकी मदद से हमें पता लगता है बाय या सेल का सिग्नल है। तो जो मैं आपको यहाँ पे चेंजेस पीरियड करके दिखाए हैं, इसी तरह से मैंने सारे यहाँ पे ड्यूरेशन के एक टेबल बना लिया, वो मैं आपको वीडियो में भी आगे दिखाऊंगा। पहले आप चार्ट देख लीजिए। तो मैं यहाँ पे सारे मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स लगा रहा हूँ। तो Stochastic RSI लगा दिया, Stochastic भी लगा दिया मैंने यहाँ पे, प्राइस रेट ऑफ चेंज भी लगा देता हूँ और Williamson भी लगा देता हूँ। Williamson के बाद हम बात करते हैं अल्टीमेट ऑक्सीलेटर भी लगा दिया जाता है यहाँ पे, कमोडिटी चैनल इंडेक्स भी लगा देते हैं। तो ये सारे मोमेंटम ऑक्सीलेटर इस समय आपको चार्ट पे दिख रहे होंगे। सभी के अंदर कुछ डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज निकल के आ रही हैं। हर वैल्यू का अपना एक मतलब होता है, हर वैल्यू से एक अलग डिसीजन निकल के आता है। अगर हम यहाँ पे वन डे के चार्ट में देखेंगे तो वैल्यू सारी आपको यहाँ पे दिख रही होंगी। जैसे Williamson आर में नेगेटिव वैल्यू आ रही है यहाँ पे निकल के, तो नेगेटिव वैल्यू यहाँ पे हमें सेल का सिग्नल देती है। 58 अल्टीमेट में 58 की वैल्यू निकल के आ रही है, तो ये हमें एक तरह से POSITIVE साइन दे रहा है। 766 की वैल्यू है CCI में, ये भी POSITIVE साइन है। तो बहुत सारे ऐसे साइन होते हैं जो हमें बताते हैं, या नंबर्स जो होते हैं हमें बताते हैं कि बाय के सिग्नल है, सेल के सिग्नल है। तो एक मिनट से लेके मैंने पूरा यहाँ पे वन डे के चार्ट के बेसिस पे आपको एनालाइज करके बता रहा हूँ। तो आपको ये टेबल जो मैं आपको बना के अभी आपको दिखाऊंगा, या जो मैंने ऑलरेडी बना रखा है मैं आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ, उससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि इसमें बाय का सिग्नल है, सेल का सिग्नल है। <clears throat> तो जिस तरह से यहाँ पे जितने मैंने ऑक्सीलेटर्स लगाए हैं, एक बार अगर मैं हटा देता हूँ, ये सारे मोमेंटम थे, तो अगर मैंने सारे हटा दिए तो अब मैं अगर यहाँ पे वन मिनट का ड्यूरेशन कर लेता हूँ और इसमें मैं आपको MACD भी ऐड करके दिखा देता हूँ। MACD आप देख सकते हैं, MACD ऐड हो गया, ADX ऐड हो गया। ये दोनों हमारे ट्रेंड बताते हैं। तो ट्रेंड्स के बेसिस पे भी यहाँ पे अंदाजा लगता है कि बाय के सिग्नल है, सेल के सिग्नल है। इसके अलावा moving average भी लगा सकते हैं। moving average अगर मैंने यहाँ पे ऐड करी तो ड्यूरेशन हमें लेनी है अलग अलग, पीरियड्स हमें लेने अलग अलग। ये तो आप देखिए रेड लाइन यहाँ पे बन के आ रही है। और अगर moving average अगर हम टेन की लेते हैं, पहले हमने फाइव की ली थी, अब हमने टेन की ले ली, तो यहाँ पे यहाँ देखेंगे एक और लाइन यहाँ पे ऐड होगी। तो ये जो वैल्यूज यहाँ पे साइड में निकल के आ रही हैं, ये भी हमें समझाता है या बताता है या इंडिकेट करता है कि इसमें बाई के सिग्नल है, सेल के सिग्नल है। इसके अलावा ATR लगाया जाता है हमारा। ATR अगर हमने लगाया तो ये हमारे वॉलेटिलिटी का सिग्नल होता है। तो ये सारा थोड़ा टफ होता है समझना, क्योंकि टेक्निकल्स आप जितने ज़्यादा इसमें ऐड करेंगे होते जाएंगे, क्योंकि जितने भी यहाँ पे इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे लिस्ट दिख रही होगी, मैं अगर यहाँ पे इसको हटाता हूँ, ये देखिए आप पूरी लिस्ट है यहाँ पे, इन सभी के बेसिस पे यहाँ पे एनालिसिस किया जा सकता है, समझा जा सकता है कि स्टॉक ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। एक हम हाई लोज भी लगाते हैं, आपको मैंने पुरानी वीडियोस में भी दिखाया था कि हाई लोज अगर हम लगाते हैं तो उसके बेसिस पे भी हमें पता लगता है कि स्टॉक ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। तो हाई लोज के लिए यहाँ पे मैंने हाई लोज कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हाई लोज के बैंड्स होते हैं, तो ये भी आपने ऐड कर देते हैं। तो इससे पता लगता है हमें कि मार्केट हमारा स्टॉक ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, या जो चीज़ हम एनालाइज कर रहे हैं। तो ये इस तरह से चार्ट यहाँ पे हम लोग इसको एनालाइज कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको यहाँ पे Nifty फ्यूचर का चार्ट दिखा दिया, जिसके बेसिस पे आप मार्केट में इजीली ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब मैं आपको जो ये मैंने यहाँ पे पूरा जो व्यू बताया है या जो मैंने Technical किया है, इसका मैंने एक प्रॉपर यहाँ पे टेबल बनाया है, वो मैं आपको टेबल दिखा देता हूँ, उससे आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो इस टेबल में दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने जो आपको मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स लगा के दिखाई या ट्रेंड ऑक्सीलेटर्स लगा के दिखाए या वॉलेटिलिटी या moving average या moving average क्रॉसओवर, सभी के अंदर वन मिनट से लेके वन डे के चार्ट में आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पे सेल के सिग्नल हैं, कहाँ कहाँ पे बाय के सिग्नल है। और अगर आप ओवरऑल देखेंगे टोटल आपको बाय यहाँ पे काफी ज्यादा दिखेंगे या न्यूट्रल दिखेगा, सेल आपको सिर्फ फोर दिख रहे हैं। फाइव मिनट के चार्ट में दो सेल हैं, पंद्रह मिनट के चार्ट में एक सेल है और थर्टी मिनट के चार्ट में एक सेल है। बाकी ओवरऑल मार्केट के अंदर न्यूट्रल आ रहा है या फिर बाय का आ रहा है। क्योंकि अगर हम वन डे का यहाँ पर मूवमेंट जज करने की कोशिश कर रहे हैं पूरे दिन का, तो वन डे में या फाइव आवर में आप पूरे बाय देख सकते हैं, वन आवर में भी पूरा बाय देख सकते हैं, वन मिनट के चार्ट में भी बाय है पूरे के पूरे, पंद्रह मिनट के चार्ट में भी ओवरऑल यहाँ पे ज़्यादा बाय है, थर्टी मिनट में भी ज़्यादा यहाँ पे बाय है, सेल कम है। सिर्फ पाँच मिनट के चार्ट में हमें सिर्फ दो सेल के सिग्नल आ रहे हैं, बाकी न्यूट्रल आ रहा है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं इस टेबल की मदद से हमें एटलीस्ट समझ में आ रहा है कि Nifty फ्यूचर का आज का हमारा जो मूवमेंट होने वाला है वो ओवरऑल डे का पूरे दिन का स्ट्रॉन्ग बाय का सिग्नल निकल के आ रहा है। अगर आप इस मार्केट के अंदर, आज की मार्केट के अंदर Nifty में अगर बाय करके चलते हैं तो आपको डेफिनेटली प्रॉफिट होने के अच्छे चांसेस हो सकते हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं आज का हमारा जो Nifty का Technical व्यू है वो हमारा स्ट्रॉन्ग बाय का होने वाला है, यानी बुलिश होने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बुल भी आ चुका है, Bullish trend है हमारा आज का Nifty फ्यूचर का। तो Nifty फ्यूचर में आप ट्रेडिंग करके आज अच्छे से प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों इसके साथ साथ मैंने आपको स्टार्टिंग में वीडियो में प्रॉमिस किया था मैं आपको दो ऐसे Stocks बताने वाला हूँ जिसमें ट्रेडिंग करके आप अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो उसके लिए भी मैं आपको यहाँ पे Stocks के नाम रिवील कर देता हूँ। पहले स्टॉक का नाम है यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक। तो आईसीआईसीआई बैंक के मैं आपको पहले चार्ट दिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको दूसरे स्टॉक का नाम बताऊंगा। थंबनेल में आपको ऑलरेडी वैसे पता भी लग गया होगा, फिर भी मैं आपको यहाँ पे प्रॉपरली पहले चार्ट दिखा देता हूँ, then मैं आपको स्टॉप लॉस टारगेट बता देता हूँ, ताकि आपको ईजिली चीज़ें समझ में आ जाए कि हम क्या करना चाह रहे हैं और कैसे हम इसके अंदर बाय के सिग्नल देखते हैं। तो दोस्तों इस समय आपको आईसीआईसीआई बैंक का यहाँ पे चार्ट दिख रहा होगा, वन मिनट का चार्ट है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स लगा के दिखाता हूँ, जिसमें मैं RSI मैंने कैसे एनालाइज करता है वो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले Nifty के चार्ट में बता ही दिया था। और Stochastic, Stochastic RSI है, ये सारे मैं आपको फटाफट ऐड करके दिखा देता हूँ ताकि वीडियो हमारा लंबा ना हो, आपका टाइम वेस्ट ना हो, हमारा टाइम वेस्ट ना हो और हम चीज़ें आसानी से जल्दी समझ में आ जाएँ। तो ये मैंने सारी चीज़ें यहाँ पे ऐड कर दी हैं, आपको दिख रही होगी। जितने भी इंडिकेटर्स यहाँ पे ऐड हो रहे हैं सबके मैं आपको वन बाय वन करके नाम भी अभी बता दूंगा। तो सबसे ऊपर यहाँ पे लिखा है RSI, stochastic, stochastic RSI, CCI, ROC, Williamson R, ultimate oscillator. और कमोडिटी चैनल index भी मैंने अभी शायद ऐड नहीं करा है, वो भी मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ।
कमोडिटी चैनल इंडेक्स भी यहाँ पे ऐड हो गया दोस्तों। तो आप देख सकते हैं चार्ट काफ़ी ऊपर चला गया है, बहुत छोटा हो गया है, लेकिन हमारे जो इंडिकेटर्स हैं वो हमें बिल्कुल इंडिकेशन दे रहे हैं कि हमें क्या करना है, क्या यहाँ पे बाय करना है, सेल करना है। तो आप देख सकते हैं अगर वन डे का चार्ट लगाऊंगा तो ओवरऑल यहाँ पे अच्छे वाले बाय के सिग्नल आ रहे हैं। एक्सट्रीम बाय के अच्छे वाले नहीं आ रहे, लेकिन हाँ नॉर्मली यहाँ पे बाय के सिग्नल आ रहे हैं। इसी तरह से यहाँ पे जितने मैंने ये मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स लगाए हैं इनके बेसिस पे हमें यहाँ पे बाय के सिग्नल समझ में आ रहे हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक को आपको बाय करने के लिए सजेस्ट कर रहे हैं। इसके साथ साथ अगर मैं ये सारे इंडिकेटर्स क्लोज कर देता हूँ, हटा देता हूँ, और, और भी मैं यहाँ पे जैसे ट्रेंड जानने के लिए कि क्या ट्रेंड चल रहे हैं तो MACD ऐड करूँगा। MACD के साथ मैं यहाँ पे ADX भी ऐड कर सकता हूँ, साथ के साथ यहाँ पे moving average भी ऐड कर सकता हूँ, ईज ऑफ मूवमेंट भी ऐड कर दिया मैंने, और यहाँ पे मैं moving average 5 की वैल्यू का ऐड कर देता हूँ। तो एक रेड लाइन ड्रॉ हो गई, आप देख सकते हैं। 10 की वैल्यू भी मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं जितने भी इंडिकेटर्स लगा रहा हूँ, ये आप जब Technical एनालिसिस समझ जाएंगे आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे यहाँ पे बाई के सिग्नल आते हैं, सेल के सिग्नल आ रहे हैं। एग्जाम्पल मैं आपने आपको RSI का दे दिया था इस वीडियो में, जो आप Nifty के अंदर जाके पीछे वीडियो जाके देख सकते हैं। तो ये जो वैल्यूज निकल के आ रही हैं ये हमें इंडिकेशन देते हैं कि रियली में बाई के सिग्नल है या सेल के सिग्नल है। तो यहाँ पे मैंने आपको दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट बना के या चार्ट लगा के दिखा दिया है कि मैंने कैसे इसको Technical एनालिसिस करा है, कौन से इंडिकेटर्स यूज कर रहे हैं जो मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये भी आपने देखा आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट था। यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक का जो लास्ट दिन का एलटीपी था वो 722 का था और इसका जो पाइवट निकल के आ रहा है 721 का निकल के आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे वॉलेटिलिटी थोड़ी सी कम दिख रही है, यानी कि आज जो मतलब फ्राइडे को जो मूवमेंट हुई थी आईसीआईसीआई बैंक में थोड़ी सी कम हुई थी, उसकी वजह से इसके जो रेजिस्टेंस बन रहे हैं और सपोर्ट्स बन रहे हैं काफ़ी छोटे छोटे बन रहे हैं। तो अगर आप इसके अंदर परचेजिंग करते हैं तो बाई करते हैं, क्योंकि हमें जो व्यू नजर आ रहा है वो बाई का नजर आ रहा है, तो रेजिस्टेंस यहाँ पे 726 और 729 के यहाँ पे रेजिस्टेंस बनेंगे और जो सपोर्ट बनेंगे यहाँ पे, सपोर्ट जो हमारा पहला होगा 718 का होगा और सेकंड सपोर्ट हमारा 709 का होगा। तो अगर आप आईसीआईसीआई बैंक में बाई करते हैं तो इस समय जो आपको एलटीपी, पाइवेट्स, रेजिस्टेंस, सपोर्ट दिख रहे हैं, इनके बेसिस पे आप बाई कर सकते हैं, क्योंकि हमारा आईसीआईसीआई बैंक पे जो ट्रेंड बनने वाला है या जो हमारा व्यू निकल के आ रहा है वो बुलिश का व्यू निकल के आ रहा है, तो इनके बेसिस पे आपके अंदर आप मतलब आप आज की ट्रेडिंग के अंदर आईसीआईसीआई बैंक को बाई करके अच्छे से प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको दूसरा स्टॉक बता देता हूं। दूसरे स्टॉक का नाम है आइशर मोटर। तो आइशर मोटर का भी पहले मैं आपको यहाँ पे चार्ट शो करूंगा, जिसकी मदद से आपको अंदाजा हो जाएगा कि इसके अंदर भी हमारा बाइक क्यों बनता है, कौन से मैंने एनालिसिस कर रहे हैं, कौन से मैंने इंडिकेटर्स यूज़ कर रहे हैं, जिनकी वजह से आपको यहाँ पे बाइंग करने का अच्छे वाले इंडिकेशन मिलेंगे या आपको रियली में इनको बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे चार्ट शो कर देता हूँ। चार्ट के लिए आपको मेरी स्क्रीन पे आपको जो ये चार्ट दिख रहा होगा, ये आपको आइशर मोटर का चार्ट दिख रहा है और यहाँ पे 5 मिनट का चार्ट आप देख सकते हैं, 1 मिनट का चार्ट है, 3 मिनट का चार्ट है, 15 मिनट का है, 30 मिनट का, 1 डे का। तो ये सारे मैं एनालिसिस वन बाय वन करके चार्ट्स को करने के बाद, पूरा अच्छे से देखने के बाद ही मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ। मैं आपको जो वीडियो के अंदर चार्ट दिखा रहा हूँ काफ़ी छोटे से समय के लिए दिखा रहा हूँ, इससे ज़्यादा मैंने कम से कम आधे घंटे एक स्टॉक पे यहाँ पे लगाया है, तभी मैं आपको स्टॉक को वो बता रहा हूँ कि ये स्टॉक क्यों बाय करने का बनता है। तो moving average सबसे पहले आप यहाँ देख लीजिए, moving average मैंने अगर फाइव की वैल्यू निकाली है तो यहाँ पे कुछ एक न्यू वैल्यू निकल के आ गई जो रेड कलर में लिखा हुआ है। अगर मैं टेन का लगाऊंगा तो आपको एक और यहाँ पे वैल्यू दिखेगी। तो ये देखिए एक और यहाँ पे दो वैल्यूज निकल के आ गई। तो ये वैल्यूज हमें इंडिकेशन करती है कि हमें बाय के सिग्नल आ रहे हैं या सेल के सिग्नल आ रहे हैं। तो ये मैंने आपको जो moving average लगाई है, इसके साथ में अगर ट्रेंड जानने की कोशिश करूँ, MACD लगेगा हमारा और ADX लगेगा। एक हम यहाँ पे ईज ऑफ मूव मूवमेंट भी लगा सकते हैं। तो इन सबके बेसिस पे जो आपको इंडिकेटर्स इस समय दिख रहे हैं, इनकी मदद से हमें पता लगता है कि इसमें बाय का सिग्नल आएगा या सेल का सिग्नल आएगा, क्योंकि ये नंबर्स ही हमें बताते हैं कि ये स्टॉक ऊपर जाने के चांसेस हैं या नीचे जाने के चांसेस हैं। तो ये मैंने आपको यहाँ पे moving average भी लगा के दिखा दिए और यहाँ पे मैंने आपको ट्रेंड ऑक्सीलेटर भी लगा के दिखा दिए, जिनकी मदद से ईचर मोटर के अंदर हमें बाय का सेल का सिग्नल पता लगता है। तो ये मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया। क्लियर करने के बाद मैं आपको RSI ऐड कर देता हूँ। अब जो मैं यहाँ पे इंडिकेटर ऐड कर रहा हूँ वन बाय वन करके, आप उनके नाम देख सकते हैं, मैं आपको एक एक करके बता भी दूंगा। और ये सारे हमारे मोमेंटम ऑक्सीलेटर हैं। तो इन मोमेंटम ऑक्सीलेटर से भी हमें पता लगता है कि हमारे स्टॉक के अंदर कितनी जान है, कि ऊपर जाएगा नहीं जाएगा। ये सारे हमें इंडिकेटर इंडिकेशंस इसी से मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे इंडिकेटर्स ऐड कर दिए। ये सारे इंडिकेटर्स मैं यूज़ करता हूँ, जैसे RSI हो गया, Stochastic RSI हो गया, Stochastic हो गया, ultimate price rate of change हो गया, यहाँ पे Williamson आर हो गया और कमोडिटी चैनल इंडेक्स यानी कि CCI मैंने ऐड करा है। तो इन सभी के अंदर आप सबसे ऊपर यहाँ देख सकते हैं RSI है, RSI में 67 की वैल्यू आ रही है, या Stochastic RSI में 72 की वैल्यू निकल के आ रही है। और बाकी सारी वैल्यूज अगर आप जैसे Williamson आर की देखेंगे माइनस एट पॉइंट नाइन वन की वैल्यू है। ये आप कह सकते हैं सेल का भी सिग्नल आप इसे बोल सकते हैं, अदरवाइज ये वैसे बाय का सिग्नल होता है, नेगेटिव होता है, लेकिन Williamson आर में नेगेटिव का मतलब सिर्फ सेल नहीं होता है। आप यहाँ अगर देखेंगे ना माइनस नाइन्टी वन आएगा तो हमें सेल का सिग्नल आएगा। यहाँ तक भी आप कह सकते हैं कि माइनस फोर्टी नाइन तक भी हम सेल का सिग्नल मान सकते हैं, लेकिन माइनस एट पॉइंट नाइन वन यहाँ पे हमें बाई के सिग्नल होते हैं। तो इस तरह से एनालिसिस होता है। ये ईचर मोटर में आपको मैंने दिखाया है कि मोमेंटम ऑक्सीलेटर्स के हमने कौन कौन से इंडिकेटर्स या कौन कौन से ऑक्सीलेटर्स लगा के आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कहाँ पे बाई का या सेल का सिग्नल है। तो इनकी मदद से हमें यहाँ पे बाई के सिग्नल नजर आ रहे हैं। तो ये मैंने आपको जो यहाँ पे चार्ट दिखाया है, ईचर मोटर का चार्ट है। तो दोस्तों अगर अब आपने ईचर मोटर में बाय करने का सोचा है तो पहले अब आप इसके पाइवट जान लीजिए। तो अगर आपको यहाँ पे एलटीपी दिख रहा होगा 2945 का एलटीपी है जो फ्राइडे का था ईचर मोटर का, और उसका पाइवट जो निकल के आ रहा है 2918 का यहाँ पे पाइवट निकल के आ रहा है। तो इनके बेसिस पे अगर आप मार्केट के अंदर ईचर मोटर को बाय करते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, क्योंकि मैंने आपको ऑलवेज बताया है पाइवट अगर नीचे का निकल के आता है तो आपको एलटीपी क्रॉस करने के बाद ही पोजीशन बनानी है, अदरवाइज आपको पोजीशन नहीं बनानी है। तो एलटीपी क्रॉस हो जाएगा 2945 के आसपास अगर ये क्रॉस होता है तो आप देख सकते हैं कि आप 29550 तक भी इसके अंदर पोजीशन बना सकते हैं। और टारगेट आप 2975 यानी जो रजिस्टेंस मैं आपको यहाँ शो कर रहा हूँ 2975 और 3005 का यहाँ पे एलटीपी दिख रहा होगा, सॉरी आपको यहाँ पे रजिस्टेंस दिख रहा होगा। तो ये दो रजिस्टेंस आप फॉलो कर सकते हैं और आप इन रजिस्टेंस की मदद से आप इसके अंदर टारगेट लगा सकते हैं। अगर आप सपोर्ट्स फॉलो करना चाहते हैं, सपोर्ट आप फॉलो करेंगे टू ट्रिपल एट का, टू एट जीरो टू का, यानी कि अगर नीचे अगर ये स्टॉक जा रहा होता है तो आप इस स्टॉक के अंदर आप यहाँ पे स्टॉप लॉस ये लगा सकते हैं। फिर भी मैं आपको दोस्तों बता रहा हूँ, मैंने आपको यहाँ पे Nifty का भी व्यू बता दिया, आईसीआईसीआई बैंक का भी व्यू बता दिया, आयशर मोटर का भी व्यू बता दिया, लेकिन इसका मतलब ये कहीं नहीं है कि मैं आपको कोई टिप्स दे रहा हूँ या मैं आपको कोई चार्ज कर रहा हूँ। ये मैंने आपको सिर्फ अपने व्यू बताए हैं। आप अपने Technical एनालिसिस से या रिसर्च एनालिसिस से ही एडवाइस लेके ही मार्केट में काम करेगा। मैं जो भी यहाँ पे वीडियो बनाता हूँ आपको नॉलेज देने के लिए, आपको व्यू बताने के लिए या फिर आपको एजुकेशन पर्पज से बनाता हूँ। तो अब मेरी कोई भी वीडियो में आप इससे पर्टिकुलर कोई डिसीजन मत लीजिएगा ट्रेडिंग करने का, क्योंकि मार्केट के अंदर लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है। और मैं आपको चाहता हूं कि आप कोई भी डिसीजन मार्केट में लें काफ़ी सोच समझ के लें। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने व्यू बताने के लिए जो मेहनत करी है वो आपको वीडियो के अंदर आसानी से समझ में आ गई होगी। डेली बेसिस पे मैं आपको मॉर्निंग के अंदर pre market summary on time देता हूं ताकि आपके पास मेरी तर, मेरी तरफ से दी गई सारी इन्फॉर्मेशन टाइम पे पहुंचे। तो दोस्तों आप चाहते हैं अगर ऐसी वीडियोस मैं डेली बेसिस पे करता रहूं, लगातार आपको ऐसी वीडियोस देता रहूं, तो उसके लिए आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन का बटन है वो भी आप दबाएं ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं डेली बेसिस पे बनाऊं और आपको भेजता रहूं। तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच मेरा वीडियो देखने के लिए और आपको आज की ट्रेडिंग के लिए बेस्ट ऑफ लक।